Hello friends, आज हम टेंथ क्लास की बुक FIRST FLIGHT का CHAPTER-10 करने जा रहे हैं, जिसका नाम है the SERMON AT BENARES, written by Betty Renshaw. Betty Renshaw ने एक बुक लिखी है जिसका नाम है values and voices a college reader 1975। उसी में से एक ये एक्सट्रैक्ट लिया गया है, एक अंश लिया गया है। इसमें भगवान बुद्ध के बारे में बताया गया है। आपको बहुत सारे महात्माओं के बारे में, संतों के बारे में जानकारी होगी, जैसे स्वामी रामतीर्थ, स्वामी विवेकानंद, महात्मा गांधी, और इसी प्रकार से एक हुए हैं हमारे गौतम बुद्ध। इनका नाम गौतम बुद्ध कैसे पड़ा, बचपन का क्या नाम था, ये सब जान लेते हैं। इनको सबसे पहले आपको बता देते हैं कि ये बुद्धिज्म जो एक बौद्ध धर्म हुआ उसके संस्थापक माना जाता है गौतम बुद्ध को, उसका फाउंडर माना जाता है। इनका वास्तविक नाम था सिद्धार्था गौतमा। सिद्धार्थ गौतम से इनका नाम, जब इनको ज्ञान की प्राप्ति हो गई तो इनका नाम पड़ गया गौतम बुद्ध। इनको शाक्य मुनि भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है, उसका भी एक रीजन है। इनका जन्म 563 बीसी बिफोर क्राइस्ट में हुआ और इनकी जो डेथ हुई वही 483 बीसी में। इनका जन्म साक्या एक साम्राज्य है, साक्य किंगडम है, जहां पर सिद्धार्थ गौतम के पिता किंग शुद्धोधन और इसकी माता माया, कई पुस्तकों में लिखा है माया देवी, ये दोनों साक्या किंगडम में रहते थे। साक्या किंगडम की कैपिटल, राजधानी थी कपिलवस्तु, और कपिलवस्तु के पास ही एक प्लेस था लुम्बिनी। लुम्बिनी वन में सिद्धार्थ गौतम का जन्म हुआ। और लुम्बिनी वन ये साक्या किंगडम या कपिलवस्तु कहाँ पे थी? नेपाल में। तो नेपाल में भगवान बुद्ध का जन्म हुआ साक्य किंगडम की राजधानी कपिलवस्तु के पास लुम्बिनी नामक स्थान पर। इनकी वाइफ का नाम यशोधरा और इनका एक पुत्र था राहुल। ये गृहस्थ जीवन में भी रहे। फिर ऐसा क्या हुआ कि इन्होंने सब कुछ छोड़ करके ये गौतम बुद्ध के नाम से जाने गए और इन्होंने संन्यास ले लिया, ज्ञान की प्राप्ति हुई। तो किस प्रकार से ये सब हुआ ये आपके इस चैप्टर में बताया गया है। इस चैप्टर में बताया गया है इसके उपदेशों के बारे में, इसके सरमन के बारे में।
आपके पास द SERMON AT BENARES में बताया गया है कि 563 बीसी में गौतम बुद्ध का जन्म हुआ, जिनका असली नाम क्या था? सिद्धार्था। और ऐसा माना जाता है कि जब इनका जन्म हुआ तो किसी महाज्ञानी ने राजा शुद्धोधन को बताया कि आपका ये पुत्र संत हो जाएगा, ये साधु संन्यासी बन जाएगा। तब इसके पिता ने इसके लिए तीन अलग-अलग महलों का निर्माण करवाया, जो अलग-अलग सीजन के हिसाब से थे। भाई विंटर सीजन के हिसाब से अलग पैलेस, समर सीजन के हिसाब से अलग पैलेस, यानी कि अलग-अलग ऋतुओं में, अलग-अलग सीजन्स में इसको अलग-अलग उसी प्रकार के भाव वहां पर दिखाई देते थे। राजा शुद्धोधन ने घोषणा करवा दी कि इस पुत्र को किसी भी प्रकार का दुख, सोरो, ग्रीफ ये दिखाई ना दे। और इस प्रकार से ये उन महलों में रहा, इसको हर प्रकार की सुख सुविधा प्राप्त हुई, इसको किसी प्रकार का दुख दिखाई नहीं दिया। दुख दिखाई नहीं दिया का मतलब जैसे इसको कोई बीमार व्यक्ति नहीं दिखाई दिया, कोई मरा हुआ व्यक्ति नहीं दिखाई दिया, ये सारी चीजें इससे अवॉइड की गई, इससे दूर रखी गई। 12 वर्ष की उम्र में इसको भेजा गया पढ़ने के लिए हिंदू सैक्रेड स्क्रिप्चर्स, जो धा-, हिंदू धार्मिक पुस्तकें हैं उसको पढ़ने के लिए भेजा गया। जब ये वहाँ चला गया उसके ठीक 4 साल के बाद ये घर आया, यानी कि अब इसकी उम्र हो चुकी है 16 वर्ष। 16 इयर्स ओल्ड जब ये हो गया तब इसकी शादी करा दी गई, इसकी मैरिज करा दी गई यशोधरा के साथ, और इनका एक पुत्र हुआ जिसका नाम था राहुल। इसके बाद इन्होंने लगभग 10 वर्ष बड़े आराम से बिताए, ऐशो आराम से महलों में रहे, किसी प्रकार का इनको कोई समस्या नहीं हुई। तब जब ये 25 वर्ष के हो गए तब अपने सारथी के साथ, यानी कि जो रथ को चलाता है, जो चैरियट को चलाता है, उसके साथ कहीं बाहर जा रहे थे। और ये सब ऐसा माना जाता है कि परमपिता परमेश्वर की ऐसी माया थी, क्योंकि इसको तो बाहर अगर जाता था तो हर तरफ अच्छी चीज़ें ही दिखाई देती थी, कोई दूसरी प्रकार की चीज़ों को वहाँ से हटा लिया जाता था। तब इसको सबसे पहले दिखाई दिया आ सिक मैन, एक बीमार आदमी इसको दिखाई दिया। इसने अपने सारथी को पूछा ये क्या है? उसने कहा ये बीमार है, ये किसी बीमारी से पीड़ित हो रहा है। अच्छा, केवल इसी को ये प्रॉब्लम है या किसी को भी हो सकती है? सारथी ने कहा नहीं, ये समस्या तो किसी को भी हो सकती है, आप भी बीमार हो सकते हो, मैं भी बीमार हो सकता हूँ। ये सुनकर के सिद्धार्थ, जिसको बाद में गौतम बुद्ध के नाम से जाना गया, डर गया कि मैं भी ऐसा बीमार हो सकता हूँ, मुझे भी इस प्रकार की समस्या हो सकती है। सारथी ने कहा कि हाँ, आपको भी ऐसी समस्या हो सकती है। उसके बाद इसने एक बूढ़ा आदमी देखा, इसने कहा ये क्या है? ये बूढ़ा हो चुका है, पहले बचपन में छोटा था, फिर जवान जब हुआ तो हम जैसा था, अब ये बूढ़ा हो चुका है। अच्छा, सबको बूढ़ा होना है, हाँ सभी बूढ़े होंगे, सभी ओल्ड एज से गुजरेंगे। इसके बाद इसको एक फ्यूनरल प्रोसेसन, फ्यूनरल प्रोसेसन क्या होता है? जब कोई व्यक्ति मर जाता है, किसी की डेथ हो जाती है, तो उसको अंतिम संस्कार के लिए लेकर के जाते हैं, उसको बोलते हैं फ्यूनरल प्रोसेसन, शव यात्रा। तब इसने कहा ये क्या है? इसके सारथी ने बताया कि कोई मर गया है, किसी की डेथ हो गई है। अच्छा, तो इसी की डेथ हुई है या सबकी होती है? इसको बताया गया कि सबकी डेथ होती है, जो मनुष्य है वो मोर्टल है, नश्वर है, कोई भी इस दुनिया में आया है उसकी मृत्यु निश्चित है। और अंत में इसको दिखाई दिया एक भिक्षुक जो क्या कर रहा था, जो भीख मांग रहा था, आल्म्स के लिए, बैकिंग फॉर आल्म्स, जो भिक्षा मांग रहा था। इसने पूछा ये कौन है? ये भिखारी है, ये भीख मांग करके अपना गुजारा करता है। इन सभी चीज़ों ने, इन सभी दुखों ने, सोरोज ने, ग्रीप ने जो इसने देखे, इसको क्या कर दिया? द्रवित कर दिया। और इसने तभी से क्या कर लिया कि संन्यासी बन गया, ये घर बार छोड़ करके निकल गया। कैसे चला गया, कैसे गया, ये सब चीज़ें आप गौतम बुद्ध की जीवनी में पढ़ सकते हैं। आपके चैप्टर में केवल यही बताया गया है कि उसके बाद इसने संन्यास ले लिया और संन्यास लेने के बाद लगभग सात वर्ष तक, सात साल तक इस खोज में घूमता रहा कि इन दुखों का कारण क्या है। व्यक्ति बीमार होता है दुखी होता है, व्यक्ति बूढ़ा होता है दुखी होता है, व्यक्ति भीख मांगता है दुखी होकर के मांगता है। ऐसा क्या कारण है कि इन दुखों को दूर किया जा सके, इन दुखों का मूल जो जड़ है वो क्या है? लेकिन इसको किसी ज्ञान की कोई प्राप्ति नहीं हुई। अंत में थक हार करके ये एक पीपल के पेड़ के नीचे बैठ, बैठ गया। पीपल के पेड़ को कहीं पे आपकी बुक्स में फिग लिखा हुआ है, फिग ट्री के नीचे। फिग का मतलब होता है बरगद का पेड़, और आपकी बुक में जो सही दिया हुआ है वो है पीपल का पेड़। तो आपने कंफ्यूज नहीं होना है, आपने हमेशा रिमाइंड रखना है पीपल के पेड़ के नीचे बैठा, क्योंकि आपको अपनी बुक के हिसाब से देखना है। तो पीपल के पेड़ के नीचे बैठ गया और एक कसम खा ली, ही वॉव्ड कि वो यहां से नहीं हिलेगा, नहीं उठेगा जब तक उसको ज्ञान की प्राप्ति नहीं होगी। और सात दिन के बाद, ओनली इन सेवन डेज, उसको ज्ञान की प्राप्ति हो गई और उसने उस पेड़ का नाम रखा बो ट्री। बो ट्री का मतलब होता है ट्री ऑफ विजडम, बुद्धिमत्ता का वृक्ष, यानी कि जिस पेड़ के नीचे ज्ञान हो गया हो उसको बोल दिया बो ट्री, और वहीं से उसको जाना जाने लगा बुद्धा के नाम से। तभी तो कहते हैं कि पहले नाम क्या था? सिद्धार्थ गौतम, बाद में किस नाम से जाना जाने लगा? गौतम बुद्धा के नाम से। बुद्धा का मतलब होता है अवेकन, जो जागृत हो गया हो।
एनलाइटेंड, जिसके अंदर ज्योति जल गई हो, जिसको ज्ञान प्राप्त हो गया हो। आइए अब हम आगे चलते हैं, देखते हैं कि आगे क्या होना है। भारत की एक पवित्र सैक्रेड रिवर है जिसका नाम है गंगा। गंगा के किनारे बहुत सारे तीर्थ स्थल हैं, उनमें से एक तीर्थ स्थल आपको मिलेगा बनारस के नाम से। भगवान बुद्ध ने अपना पहला सरमन, पहला उपदेश, पहला ज्ञान, लोगों को पहली जानकारी दी अच्छी बातों के बारे में, वो बनारस में दी, जो गंगा के किनारे उपस्थित स्थित बहुत सारे तीर्थ स्थलों में से एक जाना जाता है। वहां पर इन्होंने अपना फर्स्ट सरमन दिया। आपके इस चैप्टर में एक कहानी दी हुई है बुद्ध से संबंधित, बुद्ध से रिलेटेड, कि बुद्ध ने किस प्रकार से inscrutable kind of suffering, inscrutable kind of suffering क्या होता है? ऐसा दुख, ऐसी प्रॉब्लम जो बहुत ही दुर्बोध हो, जिसको पहचानना जानना बहुत कठिन हो, और उस समस्या का निदान भगवान बुद्ध ने कैसे कर दिया, कितनी आसानी से कर दिया, यह बताया गया है। अब कहानी क्या है? कहानी में किसा गौतमी नाम की एक स्त्री है, उसका एक बेटा था और वह बेटा मर चुका है। अब वह अपने डेड सन को लेकर के अपने नेबर्स के पास जाती है कि मेरे बेटे को जिंदा कर दो, मेरे बेटे के लिए कोई ऐसी दवाई दे दो। सभी नेबर्स कहते हैं कि she had lost her senses, अपनी बुद्धि खो दी है इसने, पागल हो गई है, इसको पता नहीं है कि इसका बेटा मर चुका है। उसको कहते हैं तो मर चुका है, तुम पागल हो गई हो। लेकिन वह ऐसे ही घूमती रहती है और बहुत ज़्यादा घूमने के बाद वह एक व्यक्ति से मिलती है। वह आदमी उसको कहता है कि I can't give medicine to your son, मैं तुम्हारे बेटे को दवाई तो नहीं दे सकता, but I know such a physician who can cure your son. मैं ऐसे फिजिशियन को जरूर जानता हूं, मैं ऐसे चिकित्सक को जरूर जानता हूं जो तुम्हारे बेटे को ठीक कर सकता है। और उस स्त्री ने एकदम से कहा कि बताओ मुझे कौन है वह। तब उस आदमी ने कहा कि गो टू शाक्य मुनि बुद्धा। किसके पास जाओ? शाक्य मुनि के पास जाओ। मैंने आपको चैप्टर के शुरू में कहा था कि इसको शाक्य मुनि क्यों कहा जाता है, क्योंकि यह शाक्य किंगडम से संबंध रखता है। क्योंकि शाक्य किंगडम में इसके फादर का, राजा शुद्धोधन का राज था, तो ये वहां से था, तो इसको शाक्य मुनि कहने लगे। तो उस व्यक्ति ने कहा कि जाकर के तुम किसके पास जाओ? शाक्य मुनि के पास जाओ, बुद्धा के पास जाओ। और तब यह बुद्धा के पास गई, उसको कहा लॉर्ड, हे भगवान, हे मास्टर, स्वामी, भगवान, ऐसा कह करके चिल्लाने लगी और कहने लगी कि कोई ऐसी मेडिसिन दे दीजिए जिससे कि मेरा बेटा ठीक हो जाए। उसके बाद बुद्धा ने क्या कहा, आइए जानते हैं।
बुद्धा ने जब ये सुना कि किसा गौतमी कह रही है कोई ऐसी दवाई दे दो, कोई ऐसी मेडिसिन दे दो जिससे मेरा पुत्र ठीक हो जाए, बुद्धा ने कहा I want a handful of mustard seed. मुझे क्या चाहिए? एक मुट्ठी मस्टर्ड सीड की चाहिए। और वह लड़की किसा गौतमी बड़ा खुश हो गई और कहने लगी कोई बात नहीं, मैं ले आऊंगी। लेकिन भगवान बुद्ध ने कहा कि आप मस्टर्ड सीड उस घर से लेकर के आए जहां पर कभी किसी की मृत्यु ना हुई हो, जहां पर किसी का बच्चा, किसी का हस्बैंड, किसी के पेरेंट या किसी के मित्र की मृत्यु ना हुई हो। अब आपको ऐसा कोई घर मिल सकता है जहां पर किसी के बेटे की, किसी के माता-पिता की, किसी के पति की या किसी के मित्र की मृत्यु ना हुई हो? और किसा गौतमी ये सुनकर के चली गई और जाकर के घर घर जाकर के पूछती कि मुझे मस्टर्ड सीड चाहिए। लोग उस पर दया करते और कहते हाँ ठीक है, here is mustard seed, हमारे पास है, ले जाओ। लेकिन जब वह ये पूछती कि यहाँ पर किसी का सन, डॉटर, मदर, फादर, किसी की डेथ तो नहीं हुई, वे लोग बहुत दुखी हो जाते और कहते कि मर तो बहुत चुके हैं, जीवित हम ही बहुत कम हैं। एक परिवार में कितने व्यक्ति होते हैं? पाँच, सात, पंद्रह, बीस, पचास। लेकिन उनकी जिनकी डेथ हो चुकी है वो कितने होते हैं? पेरेंट्स, उनके पेरेंट्स, उनके पेरेंट्स, उनके पेरेंट्स, ऐसे पता नहीं कितनी हजारों पीढ़ियां मृत्यु को प्राप्त हो चुकी हैं। तो वे लोग कहते हैं कि हम ही जीवित बचे हैं, कुछ ही, हम तो बहुत कम हैं जो जीवित बचे हैं, मरे हुए तो बहुत ज़्यादा हैं, और यहाँ से चली जाओ प्लीज, हमारे दुखों को वापस ना लेकर के आओ, हमें याद ना दिलाओ। और इस प्रकार से किसा गौतमी को कोई भी ऐसा घर नहीं मिलता कि जहां पर किसी की मृत्यु ना हुई हो। किसा गौतमी थक हार करके सड़क के किनारे शहर के पास बैठ जाती है और वहाँ पर लाइट्स ऑफ सिटीज़, उस शहर की लाइट्स को देखने लगती है। अब पहले ऐसे इलेक्ट्रिसिटी नहीं थी जैसे अब है। क्या आपने बटन को ऑन किया, लाइट जल गई, स्विच को ऑन किया, फैन चल गया, ऐसा नहीं था। पहले सड़क के किनारों पर लैंप जला करके रखते थे जिनमें तेल होता था, और जब तेल खत्म हो जाता था तो वह दिया बुझ जाता था। तो वह उन लाइट्स को देख रही थी जो फ्लिकरिंग कर रही थी, फ्लिकरिंग मतलब टिमटिमा रही थी, और काफ़ी देर तक उनको देखती रही। और देखते देखते क्या हुआ, वो टिमटिमाना बंद हो गई, वो क्या हो गई, बुझ गई, क्योंकि उनके अंदर का तेल खत्म हो गया।
तो फिर ये सोचने लगी कि मनुष्य भी ऐसे ही है, मनुष्य जिनका जन्म हुआ है वे क्या होते हैं, अपना लाइफ जीते हैं जब तक उनके शरीर में जान होती है, जब तक वे किसी बीमारी से पीड़ित नहीं होते हैं, किसी दुख से पीड़ित नहीं होते हैं, उनके साथ कोई दुर्घटना नहीं होती है, तब तक वे अपना लाइफ जीते हैं। और फिर ऐसे ही क्या हो जाते हैं, एक्सटिंग्विश हो जाते हैं, मर जाते हैं। जब उनका लाइफ का एक जो आधार है, जो सांस है, उनके प्राण हैं, जब वो उनसे छिन जाते हैं तो वे मर जाते हैं। ठीक उसी तरह जैसे ये रोड के किनारे क्या जल रही हैं, ये लाइट्स जल रही हैं और ये फ्लिकरिंग हो रही हैं, टिमटिमा रही हैं, उसके बाद ये बुझ गई हैं। अब किसा गौतमी को रियल मीनिंग समझ में आया क्या कि death is common to all. Death तो सबके लिए कॉमन है, सबको आनी है। ये कोई ऐसा नहीं है कि मेरे बेटे की ही डेथ हुई है, किसी और की नहीं हुई है। डेथ तो सबकी होनी है। और मैं कितनी सेल्फिश हो गई हूँ कि मैं अपने बेटे को लेकर के सबके पास घूम रही हूँ, कोई मेरे बेटे को जीवित कर दे। उसको एहसास हुआ कि वह गलत है। उसको अब इमोर्टेलिटी, अनश्वरता, अमृतत्व की प्राप्ति हो गई, यानी कि उसको सही ज्ञान हो गया। और ये ज्ञान सही किसने दिया था? ये ज्ञान दिया था भगवान बुद्ध ने। उसको सिखाया था एक छोटे से उदाहरण से कि ऐसे घर से मस्टर्ड सीड लेकर के आओ जिस घर में कभी किसी की मृत्यु ना हुई हो। अब उसको एहसास हो गया कि in the whole world there is no house, कोई भी घर ऐसा नहीं है जिसमें किसी की मृत्यु नहीं हुई हो। वह अब महसूस करती है कि in the valley of this desolation world, ये जो दुखों से भरा हुआ संसार है, इसी से आदमी को इमोर्टेलिटी की प्राप्त होती है, इमोर्टेलिटी का ज्ञान होता है और वह क्या होता है, अपने स्वार्थ को, अपने सेल्फिशनेस को त्याग देता है। अब भगवान बुद्ध ने किसा गौतमी के एपिसोड के माध्यम से हमें बहुत बातें बताई। उनकी कुछ बातें, कुछ ज्ञान, कुछ उपदेश, कुछ प्रीचिंग्स, कुछ सरमन वो यहाँ पर दिया हुआ है कि लाइफ ऑफ मोर्टल्स। मोर्टल्स कौन होते हैं? नश्वर, जिनका नाश होना है। हम सब नश्वर हैं। Full of sorrow and troubles, किससे भरा हुआ है? आदमी का जीवन सोरो से और ट्रबल्स से भरा हुआ है। हर व्यक्ति का जीवन, ये महात्मा बुद्ध ने कहा है, ये उनका एक उपदेश है और ये वास्तविकता है कि हर व्यक्ति का जीवन में दुख हैं और परेशानियां हैं। और एक बात और कही है, एंड is brief, कि जो लाइफ है ना वो बहुत छोटा भी है, कोई ज़्यादा बड़ा नहीं, हद से हद सौ साल।
सौ से ऊपर दो चार पाँच दस साल कोई जी लिया तो जी लिया, नहीं तो हद से हद है सौ साल। और आज के इस समय में तो साठ सत्तर साल ही व्यक्ति की उम्र रह गई है। भगवान बुद्ध ने कहा no one can avoid dying, कोई भी बच नहीं सकता मौत से। कोई अगर ये सोचे कि मेरी मृत्यु नहीं होनी है, ऐसा नहीं है। भगवान बुद्ध ने ये बात बरसों पहले कह दी थी कि कोई भी मृत्यु से बच नहीं सकता, बाई एनी मीन्स, कुछ भी जुगाड़ लगा ले, कोई भी प्रयास कर ले, किसी भी प्रकार के संसाधनों का उपयोग कर ले, लेकिन मृत्यु से बच नहीं सकता। ओल्ड एज आनी ही आनी है, आदमी को बूढ़ा होना ही होना, और तब क्या हो जाएगी? तब उसकी मृत्यु हो जाएगी। और ये बात बिल्कुल शत प्रतिशत सही है। उस समय लोगों की उम्र बहुत ज़्यादा होती थी, लोग बुढ़ापे में जाकर के मरते थे, और इस ज्ञान की प्राप्ति भगवान बुद्ध ने कर ली थी। आज के समय में तो जन्म लेते ही मृत्यु हो जाती है और बहुत कम उम्र में भी लोग मर रहे हैं, ऐसा देखने को मिलता है। लेकिन भगवान बुद्ध ने उस समय के हिसाब से जो कहा था कि मृत्यु जरूर आएगी, आदमी बूढ़ा हो जाएगा और उसके बाद उसकी मौत हो जाएगी। भगवान बुद्ध बहुत अच्छे अच्छे उदाहरणों से हमें समझाते थे। कहते राइप फ्रूट्स, जो फल पक जाता है, पकने के बाद क्या होगा? गिर जाएगा। तो ऐसे ही मनुष्य का जीवन है। Ripe fruits early in danger of falling, कि जो पके हुए फल होते हैं ना, वो जल्दी गिरने के खतरे में होते हैं, उनको गिरने का खतरा ज़्यादा होता है कि वो पक चुके होते हैं, यानी कि वो अपने उस चरम सीमा को, उस एज को प्राप्त कर चुके होते हैं जब उनको गिरना होता है, यानी कि उनका टूटना होता है। और इसी प्रकार से मनुष्य भी जब उसकी मृत्यु आनी होती है, इसका मतलब वह अपने जीवन को पूरा कर चुका है और उसकी मृत्यु आ जाती है। कि mortals when born are in danger of death, कि जो नश्वर लोग हैं, जो नश्वर है इंसान है, वो जब जन्म लेते हैं ना, तभी से वे क्या हो जाते हैं, उनको मृत्यु का खतरा हो जाता है। यानी कि जिस दिन किसी का जन्म हुआ उसी दिन से उसे मृत्यु का खतरा है। और इसका एग्जाम्पल भगवान बुद्ध ने दिया है कि जैसे फ्रूट्स जल्दी गिरते हैं जो पक जाते हैं, और इसी प्रकार से मनुष्य भी जो है जन्म लेते ही मृत्यु के खतरे के भंवर में आ जाता है। आगे एक एग्जाम्पल और दिया कि जैसे पोर्टर होता है, कुम्हार क्या करता है, वो मिट्टी के बर्तन बनाता है, छोटे बर्तन, बड़े बर्तन, जैसे दिए बनाएगा, मटके बनाएगा, घड़े बनाएगा, ठीक है, छोटे बड़े कोई भी बर्तन है, उसका एंड कैसे होएगा? टूटने में। ये नहीं है कि बड़ा बर्तन नहीं टूटेगा, छोटा टूट जाएगा, या छोटा नहीं टूटेगा बड़ा टूट जाएगा, या ये बर्तन नहीं टूटेगा ये टूट जाएगा, ऐसा नहीं है। भगवान बुद्ध कहते हैं कि जो पोर्टर होता है वो कितने भी बर्तन बना ले, किसी भी तरह के बना ले, उनका एंड क्या होगा? ब्रोकन हो जाएंगे, वो टूट जाएंगे। ठीक इसी प्रकार से कहा है कि कोई ये कहे कि मैं तो यंग हूं, मेरी मृत्यु तो नहीं होगी, मैं तो छोटा हूँ। कोई कहे मैं अडल्ट हूँ, मेरी मृत्यु नहीं होगी, ऐसा नहीं है। चाहे यंग हो, चाहे अडल्ट हो, चाहे कोई फूल हो, मूर्ख हो, और चाहे कोई वाइज हो, बुद्धिमान हो। भगवान बुद्ध कहते हैं कि death is common to all. Death तो सबके लिए कॉमन है, सबको आनी है। वो ये नहीं देखती कि यंग है, अडल्ट है, फूल है, वाइज है, क्या है। और भगवान बुद्ध कहते हैं all fall into the power of death, all are subject to death. जो मैंने आपको अभी बताया कि सब के सब जो है वो मृत्यु की सत्ता, मृत्यु की पावर में है, मृत्यु सबको आनी है और सभी के सभी क्या है, सब्जेक्ट टू डेथ, यानी कि सबकी मृत्यु होनी है। भगवान बुद्ध ने बहुत बढ़िया एग्जाम्पल देकर के, पाउडर का, बर्तनों का देकर के हमें ये बात समझाई है। उसके बाद भगवान बुद्ध ये भी कहते हैं कि जिसकी मृत्यु आ गई है, जिसको डेथ ने अपने काबू में कर लिया है, उसको कोई नहीं बचा सकता। अगर कोई फादर कहे ना, किसी के फादर के बेटे की मृत्यु हो गई है कि फादर उसको बचा लेगा, नहीं, father can not save his son. या फिर किन्समैन their relations, या जो सगे संबंधी हैं वो कहें हम तो अपने मित्रों को बचा लेंगे, उनकी मृत्यु नहीं आने देंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। मतलब क्या है कहने का कि मृत्यु तो कॉमन है, मृत्यु से बचा नहीं जा सकता, उससे कोई भी नहीं बच सकता, चाहे वह राजा है, रंक है, अमीर है, गरीब है, अडल्ट है, यंग है, फूल है, वाइज है, कुछ भी है। यही इन सारे उपदेशों का एक महत्व है कि इनमें एक ही बात बार-बार समझाने का प्रयास किया जा रहा है कि कोई भी नहीं बच सकता, सभी के सभी मोर्टल हैं, नश्वर हैं, सबका नाश विनाश होना है। आगे फिर एक एग्जाम्पल देते हैं भगवान Buddha, as an ox is carried to the slaughter, कसाई खाना, बूचड़ खाना, जहां पे पशुओं को काटा जाता है। भगवान बुद्ध कहते हैं जैसे एक बैल को लेकर के जाते हैं कहाँ पे, बूचड़ खाने में मृत्यु होती है उसकी, जब उसको काट दिया जाता है, ऐसे ही एक एक करके व्यक्ति को ले जाया जा रहा है। कैसे? मृत्यु के द्वारा। ऐसे ही जितने भी इस वर्ल्ड में ना, वर्ल्ड मतलब मोर्टल्स, दुनिया क्या है, संसार, और संसार क्या है, मोर्टल्स से भरा, नश्वर लोगों से भरा पड़ा है। कहते हैं कि ये सारे लोग भी किससे अफ्लिक्टेड हैं, किससे पीड़ित हैं, मृत्यु से पीड़ित हैं, यानी कि सबको एक एक करके ले जाया जा रहा है। इसलिए हमें उनके ऊपर लेमेंट नहीं करना चाहिए, पछतावा नहीं करना चाहिए, रोना नहीं चाहिए, जो है वीपिंग नहीं करना चाहिए। भगवान बुद्ध ने कहा कि जो वाइज लोग होते हैं, the wise do not grieve, जो बुद्धिमान लोग होते हैं ना, वो पछतावा नहीं करते हैं, उनको तो पता है, उनको समझ आ चुकी है। जैसे भगवान बुद्ध ने ये बात बहुत पहले समझ ली थी, अपने घर बार को, ऐशो आराम को छोड़ करके वो चले गए थे, क्योंकि उनको ये बात समझ में आ गई थी कि मृत्यु जो है सबको आनी है और सभी के सभी जो मोर्टल्स हैं are the subject to death. आइए अब कुछ और उपदेशों के बारे में हम जानते हैं।
भगवान बुद्ध कहते हैं कि जब दुखों का कारण ये सौरोज हैं, पेन है, ग्रीविंग्स हैं, तो इनसे बचा कैसे जाए? पीस ऑफ माइंड, दिमाग की शांति कैसे प्राप्त हो, इसके लिए वह उपाय भी बताते हैं। ऐसा नहीं है कि उन्होंने कारण ही गिना दिए कि ये कारण है, मृत्यु से बचा नहीं जा सकता, मृत्यु तो आनी ही है। उन्होंने उपाय भी बताया है कि हम अगर मन की शांति चाहते हैं तो वह कैसे प्राप्त हो सकती है। उन्होंने कहा कि मन की शांति ऐसे थोड़े ही प्राप्त होगी कि आप रो लोगे, दुख प्रकट कर दोगे, किसी की मृत्यु हो गई और आपने रोना शुरू कर दिया, दुख प्रकट शुरू कर दिया, तो उससे क्या होगा? आपका पेन, आपका दुख will be greater, और ज़्यादा हो जाएगा। आप तो दुख कम करने की बात कर रहे हैं कि दुख कैसे कम हो, मन की शांति कैसे मिले, तो मन की शांति रोने से या दुख प्रकट करने से थोड़े ही मिलेगी। अगर आप रोओगे, अपने दुख को प्रकट करोगे, तो आपका पेन बहुत ज़्यादा हो जाएगा, आपको और ज़्यादा दुख होगा और आपकी बॉडी ही सफ़र करेगी। आप रोते हो, किसको प्रॉब्लम होती है? बॉडी को प्रॉब्लम होती है। यानी कि कुछ भी हो जाए, आपने किसी प्रकार का लेमेंटेशन नहीं करना है, पछतावा नहीं करना है। अगर आप किसी प्रकार का, आपने खाना छोड़ दिया, किसको प्रॉब्लम होगी? आपकी बॉडी को प्रॉब्लम होगी, किसी दूसरे को प्रॉब्लम नहीं होगी। यही भगवान बुद्ध कहना चाहते हैं कि रोने से या दुख प्रकट करने से तो आपका दुख और ज़्यादा बढ़ेगा, आपकी बॉडी को ही प्रॉब्लम होगी, उसी को सफ़र करना पड़ेगा, आपका चेहरा पीला पड़ जाएगा, आप बीमार हो जाओगे। ये चीज़ भगवान बुद्ध कहते हैं। और एक बात और कहते हैं कि आप बीमार हो जाओगे, आपका चेहरा पीला पड़ जाएगा, आपके दुख बढ़ जाएंगे, लेकिन जो मरे हुए व्यक्ति हैं वो नहीं बच सकेंगे। फिर भी वो तो जा चुके हैं, उनका वापस आना बहुत ही मुश्किल है, यानी कि वो वापस आ ही नहीं सकते, चाहे आप कुछ भी कर लें। फिर इस चीज़ का फ़ायदा क्या है? तो शांति को प्राप्त करने के लिए what to do for the peace of mind, mind की पीस, शांति के लिए क्या करें? सब हमारे दिल के अंदर ना एक एरो है, एक तीर है, ऐसा नहीं कि वो तीर अंदर फिट है, एक सनक है, एक पागलपन है कि जब भी किसी की मृत्यु होती है, किसी को कोई दुख होता है, तो हम उस पर पछतावा करना शुरू कर देते हैं। तो भगवान बुद्ध कहते हैं कि वो जो लेमेंटेशन या कंप्लेंट या शिकायत, हम शिकायत भी बहुत जल्दी करते हैं, गलती हमारी खुद की होती है, हम दूसरों की गलती निकालना शुरू कर देते हैं। उसने भी ऐसा किया था जी, वो भी तो ऐसा कर रहा है जी। तो कहता है कि ये जो कंप्लेंट, ये जो शिकायत और जो लेमेंटेशन का आपके अंदर एक एरो है, इसको निकाल फेंको, पछतावा नहीं करना है, किसी प्रकार की शिकायत नहीं करनी है, तब आपको भगवान का आशीर्वाद प्राप्त होगा, आपको मन की शांति प्राप्त हो जाएगी। तो इस प्रकार से भगवान बुद्ध की जो प्रीचिंग्स हैं वो इसमें चैप्टर में बताई गई है, और साथ ही किसा गौतमी के माध्यम से ये भी बताया है कि किस प्रकार से इंस्क्रूटेबल काइंड ऑफ सफरिंग का भगवान बुद्ध ने कितनी सरलता से उसका उपाय बता दिया, कि किसा गौतमी के दुख को दूर कर दिया, उसको समझा दिया कि डेथ इज इसेंशियल, डेथ तो ज़रूरी है, ये तो होनी ही होनी है। ठीक है, तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट अवश्य लिखिएगा, आपके कोई भी डाउट्स हैं मैं उनका सॉल्यूशन ज़रूर करूंगा। और रेड बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। Thank you, have a nice time.